Hi friends, welcome back to my YouTube channel. तो आज हम बनाएंगे तीन साल की बच्ची के लिए इस तरह से पंद्रह अगस्त के लिए ड्रेस डिज़ाइंस, जो कि बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल ड्रेस है और इसके साथ में तिरंगा दुपट्टा है जो कि बहुत ही प्यारा सा इसका लुक आ रहा है। तो आप इस तरह से दुपट्टा और इस तरह की वाइट ड्रेस आपकी बेबी के लिए बना सकते हैं। बहुत ही ब्यूटीफुल सा ड्रेस डिज़ाइंस है। आप इस तरह की ड्रेस एक बार आपके बेबी के लिए ज़रूर ट्राई करें। यहाँ पर हमने ये प्लाजो पैंट और इस तरह की कुर्ती रेडी की है। तो आप इस तरह की कुर्तीज़ और प्लाजो पैंट रेडी कर सकते हैं। यहाँ पर हमने फैब्रिक लिया है और अभी हम इसको फोर फोल्ड में बिछा देंगे। हमने इस फैब्रिक को फोर फोल्ड में बिछा दिया है यहाँ पर से, आप देख सकते हैं। और इसकी जो फुल लेंथ है वो यहाँ पर हम इक्कीस इंच पे लेंगे, जिससे वन इंच यहाँ पे मार्जिन में जाएगा और तैयार लेंथ इसकी बीस आ जाएंगी। यहाँ पर हमें शोल्डर साढ़े चार इंच पे लेना है और आर्म होल भी हमें यहाँ पे साढ़े चार इंच पे लेना है। नेक विड्थ जो है वो यहाँ पर हम टू इंच पे लेंगे। नेक लेंथ फ्रंट के लिए हम यहाँ पे तीन इंच पे लेंगे और बैक के लिए हम टू इंच पे लेंगे। तो अभी हमें इस तरह से मार्क कर लेना है। चेस्ट हम यहाँ पर लेंगे साढ़े सात इंच पे। इस तरह से हम मार्किंग करेंगे यहाँ पे। अभी हमें क्या करना है, कमर के लिए यहाँ पे आठ इंच पे मार्क करना है। यहाँ से इसकी फिटिंग आ जाएंगी कमर की। तो यहाँ से हमें आठ इंच पे मार्क करके इस तरह से गोलाई दे देनी है। और इसका जो बॉटम है वो यहाँ पर हम सात इंच पे लेंगे और इस तरह से सीधी लाइन को ड्रॉ कर देंगे। अभी हमारा यह कुर्ती का शेप बन के तैयार हो गया है, आप देख सकते हो। और अभी हमें इसे कट कर लेना है। तो अभी हम यहाँ पर से इसे कट कर लेंगे। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। इस तरह से हम यहाँ पे कुर्ती की कटिंग कर लेंगे। ये पंद्रह अगस्त के लिए स्पेशली ड्रेस डिज़ाइन है। आप आपके बेबी के लिए इस तरह की ड्रेस बना सकते हैं पंद्रह अगस्त के लिए। अभी इसकी कटिंग हो गई है। अभी हमें क्या करना है, फ्रंट वाला नेक कट करना है। तो हमें इसे इस तरह से रखकर यहाँ पर फ्रंट वाला नेक को कट कर लेना है। यहाँ से हम इस तरह की डिज़ाइन बना लेंगे थोड़ी सी। तो इस तरह की डिज़ाइन यहाँ पे फ्रंट वाले नेक में बन जाएंगी। और बैक पार्ट में हमें यहाँ पे हुक के लिए मार्क करना है। तो थ्री इंच पे हम यहाँ पे मार्क करेंगे और इसे इस तरह से कट कर लेंगे। तो अभी यह कुर्ती की कटिंग हो गई है। अभी हमें स्लीव्स कट करना है, जिसके लिए यहाँ पर हमने इस तरह से फैब्रिक लिया है और इसे हमें फोर फोल्ड में बिछा देना है।
यहाँ पर हम डिज़ाइनर स्लीव्स कट करेंगे। इसकी लेंथ जो है वो यहाँ पर हम टेन इंच पे लेंगे। तैयार लेंथ इसकी टेन इंच पे आएंगी, आप कम या ज़्यादा आपकी बेबी के हिसाब से ले सकते हो। और आर्म होल जो है वो यहाँ पर हम सिक्स इंच पे लेंगे। यहाँ से हम टू इंच पे मार्क करेंगे और इस तरह से स्लीव्स का शेप दे देंगे। डिज़ाइनर स्लीव्स बना रहे हैं हम यहाँ पे। तो अभी हमें क्या करना है, इसके सेंटर में सेवन इंच पे मार्क करना है और इस तरह से एक लाइन को ड्रॉ कर देना है। बहुत ही इजी है बनाने में। और बॉटम हम यहाँ पे फाइव इंच पे लेंगे, ये छोटे बेबी के लिए है इसलिए हम यहाँ पे फाइव इंच पे इस तरह से बॉटम लेंगे। और अभी हमें क्रॉस में इस तरह से मार्क करना है। अभी हमने ये मार्क कर दिया है। इस तरह से हमारा ये स्लीव्स का शेप बन गया है। अभी हमें इसे कट कर लेना है। छोटे बेबीज़ के लिए इस तरह की स्लीव्स बहुत ही ब्यूटीफुल सी लगती है और बहुत ज़्यादा कंफर्ट होती है ये बच्चों के लिए। आप इस तरह की स्लीव्स एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो अभी हमें क्या करना है कि इसे कट कर लेना है। अभी ये स्लीव्स भी हमारी कट हो गई है और अभी हमें थोड़े में यहाँ पर गोलाई ले लेनी है जिससे इसकी फिटिंग बराबर आ जाएगी। तो अभी हमने यहाँ पर स्लीव्स भी कट कर लिया है और आप देख सकते हैं ये इस तरह से बन गई है। अभी हमें क्या करना है, इसकी सेम साइज़ की लाइनिंग को इसमें अटैच कर देना है। यहाँ पर हमने सेम साइज़ की लाइनिंग यहाँ पे अटैच कर दी है, एक स्ट्रिप ली है और इसे हमें यहाँ पर इस तरह से डबल फोल्ड करके इस तरह से इसमें स्टिच कर देना है। यहाँ पर हमें इसके नेक पे इस तरह की पट्टी को अटैच कर देना है। तो अभी हमने क्या किया है, इसका नेक दोनों भी रेडी कर लिए हैं। अभी हमें शोल्डर को स्टिच कर देना है और फिर इस तरह से हमें इसके ऊपर स्लीव्स रखकर यहाँ पर जिस तरह से हम स्लीव्स को अटैच करते हैं हमें इस तरह से स्लीव्स को स्टिच कर देना है। और इसके बॉटम में हमें यहाँ पर डबल फोल्ड करके इसके ऊपर हम लेस लगाएंगे डिज़ाइन के लिए। तो हमें क्या करना है, इस तरह से यहाँ पर लेस को अटैच करना है जिससे इसका लुक बहुत ही ब्यूटीफुल सा लगेगा स्लीव्स का। अभी आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर इसको रेडी किया है और ये स्लीव्स जॉइंट हो गई है। बहुत ही ब्यूटीफुल सी स्लीव्स लग रही है। अभी हमें इसको इस तरह से उल्टा रखकर यहाँ पर फिटिंग के लिए सिलाई लगानी है। इसे बराबर से करते हुए हमें यहाँ पर फिटिंग के लिए गोलाई में सिलाई लगानी है। तो अभी हमने क्या किया है कि इसकी फिटिंग की सिलाई लगा ली है। अभी हमें कुर्ती के चाक बना लेना है। जिस तरह से हम कुर्ती के चाक बनाते हैं उसी तरह से हमें यहाँ पर इस कुर्ती के चाक बना लेना है।
और नीचे से हमें इसे डबल फोल्ड में स्टिच कर देना है और इसके ऊपर भी हमें लेस लगा लेनी है। तो यहाँ पर हमने क्या किया, इसकी फिटिंग भी हो गई है और ये कुर्ती बहुत ही ब्यूटीफुल सी बन के तैयार हो गई है। यहाँ पर हमने नीचे में इसके बॉटम में भी लेस को अटैच किया है डिज़ाइन के लिए और ये इस तरह से कुर्ती बन के तैयार हो गई है। अभी हम प्लाजो पैंट कट करेंगे, जिसके लिए हमने यहाँ पर फोर फोल्ड में फैब्रिक को बिछा दिया है और इसकी जो लेंथ है वो यहाँ पर हम इक्कीस इंच पे लेंगे और इसका जो यहाँ पर हम हिप है वो हम यहाँ पे आठ इंच पे लेंगे। टू इंच यहाँ से हम बेल्ट के लिए लेंगे। इस तरह से ये बेल्ट आ जाएगा, इसकी तैयार लेंथ ट्वेंटी आ जाएंगी। यहाँ से क्रॉच के लिए हम आठ इंच पे मार्क करेंगे। तो क्रॉच में हमें आठ इंच पे मार्क करके इस तरह से शेप बना लेना है और इसका बॉटम जो है हम वो यहाँ पर आठ इंच पे लेंगे। इस तरह से ये प्लाजो पैंट की मार्किंग कंप्लीट हो गई है। अभी हमें इसे कट कर लेना है। ये प्लाजो पैंट बनाने में बहुत ही ज़्यादा इजी है और बहुत ही ज़्यादा स्टाइलिश है और ये बेबीज़ के लिए बहुत ही ज़्यादा स्टाइलिश लुक देता है। तो इस तरह का प्लाजो पैंट एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। पंद्रह अगस्त के लिए ये स्पेशली ड्रेस है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो अभी हमें क्या करना है, इसे बीच से कट करके इसे अलग कर लेना है और इसमें भी हमें क्या करना है, सेम साइज़ की लाइनिंग को अटैच कर देना है। यहाँ पर से इस तरह से इसका लुक बन के तैयार होगा और हमें इसमें सेम साइज़ की लाइनिंग को अटैच करना है। तो यहाँ पर हमने इसमें लाइनिंग भी अटैच कर दी है। अभी हमें क्या करना है, इसको इसके ऊपर रखकर यहाँ पर इस तरह से क्रॉच में stitching कर देना है। तो यहाँ पर हमने क्रॉच में स्टिच कर दिया है। तो आप देख सकते हैं ये इस तरह से प्लाजो पैंट जो है बन के तैयार होंगी। और अभी हमें क्या करना है कि बेल्ट के लिए इस तरह से डबल फोल्ड करके गोलाई में हमें यहाँ पर सिलाई लगा लेनी है। तो यहाँ पर हमने इसकी सिलाई लगा ली है और इलास्टिक के लिए यहाँ से थोड़ी सी जगह रखी है। नीचे बॉटम में डबल फोल्ड करके यहाँ पे सिलाई लगा लेनी है और इसकी फिटिंग की सिलाई भी हमें यहाँ पर से लगा लेनी है इस तरह से। तो अभी ये हमारा प्लाजो पैंट रेडी हो गया है। अभी हमें इलास्टिक लेना है और इलास्टिक की विड्थ यहाँ पर हमें अठारह इंच पे लेना है। इस तरह से इसे पिन से स्कोर करते हुए इलास्टिक को हमें इसमें अटैच कर देना है। तो अभी हम यहाँ पर इस इलास्टिक को इसमें अटैच कर देंगे बराबर से और इस तरह से ये हमारा इलास्टिक इसमें अटैच हो जाएगा। अभी हमें क्या करना है, इसमें सिलाई लगाकर यहाँ पर फिटिंग की सिलाई भी लगा लेनी है और ये हमारा प्लाजो पैंट रेडी हो गया है। बहुत ही ब्यूटीफुल सा इसका लुक आ गया है और आप देख सकते हैं ये फैब्रिक बहुत ही ब्यूटीफुल सा था, डिज़ाइनर फैब्रिक, जिसके प्लाजो पैंट बहुत ही ज़्यादा यूनिक लग रही है और ये पहनने के बाद भी बहुत ही ज़्यादा स्टाइलिश लुक देती है। तो इस तरह से हमारा ये पूरा ड्रेस रेडी हो गया है।
अभी आप देख सकते हैं हमारे यहाँ पे कुर्ती और प्लाजो पैंट रेडी हो गया है। इसके ऊपर तिरंगा दुपट्टा है जिससे इसका लुक बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल सा लगता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.